Hello friends, welcome to our Paras Coaching Channel. Today we are going to discuss graphs of trigonometric functions. हमने अब तक जितने भी Trigonometric फंक्शन पढ़े हैं, sine, cosine, secant, cosecant, tangent, cotangent, उन सब के ग्राफ आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। This is our fifteenth video of chapter Trigonometry और Part-15 of Trigonometry. Friends, if you are a first time viewer and do not subscribe our channel, then please subscribe our channel and don't forget to press bell icon button, because अगर आप बेल प्रेस को आइकन को प्रेस कर देते हो तब जब भी हम न्यू वीडियोस अपलोड करते हैं, हम डेली की डेली सभी टॉपिक्स की न्यू वीडियोस अपलोड करते हैं, तो वो आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और आप daily to daily topic wise क्या है आप अपने वीडियोस को देख के टॉपिक कंप्लीट करते रहोगे। और हाँ, एक बात और, जब भी आप वीडियो को देखते हो तो प्लीज़ इसको लाइक जरूर कीजिए। हाँ, फीडबैक के लिए कमेंट भी जरूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। So now we are going to start with the first function y is equals to sine x. First हम डिस्कस करने जा रहे हैं sin x का ग्राफ। जैसे आपको पता है sin x, x क्या होती है, इनपुट होती है। इनपुट मतलब डोमेन। तो डोमेन जो है sin x की डोमेन क्या होती है आपको पता है, सेट ऑफ रियल नंबर्स। वैसे आपको पता है जब हम साइन में कुछ इनपुट देते हैं वो इनपुट क्या होती है, Radians में होती है, Degrees में होती है। जैसे pi by two, pi by four, pi by six, one eighty degree, forty five degree सोन। बट एक बात याद रखना, जो Radians होते हैं, Radians होते हैं जो वो सिमिलर टू रियल नंबर्स होते हैं। सो इसमें इनपुट हम ऑल रियल नंबर्स के इनपुट दे सकते हैं। इसकी जो रेंज है वो क्या होती है, आपको पता है sin x की value minus one to one के between including minus one one, मतलब minus one include minus one से बड़ी और वन से छोटी इंक्लूड वन, इसके बिटवीन इसकी वैल्यू रहती है। इसकी मिनिमम वैल्यू माइनस वन होती है और मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन होती है। अब हम इसका ग्राफ डिस्कस करते हैं। हमने क्या किया, एक्स एक्सिस पे सभी Radians क्या है डिफाइन की हुई है, pi by two, pi three by two by so on, और हमारी range minus one two one के बिटवीन है। जैसे आपको पता है sine pi by two, sine ninety क्या होता है, वन, मैंने यहाँ पे इसे फिक्स कर दिया। इससे पहले आपके पास आपको पता है साइन पाई बाय सिक्स मतलब थर्टी, ये तो इसका हाफ यहाँ पे पाई बाय फोर आएगा, फिर इसका हाफ यहाँ पे पाई बाय सिक्स, मतलब वो क्या होगा साइन थर्टी आपके पास वन बाय टू, मतलब यहाँ पे आ जाएगा हाफ। तो कहने का मतलब इसकी वैल्यू यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ तक जाएगी पहले, फिर नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, यहाँ पे पाई, साइन पाई, आपको पता है साइन पाई मतलब 180 डिग्री, जिसको आप कैसे लिख सकते हो, sine pi by two plus pi by two, मतलब cos pi by two which is equals to zero. तो हमारा साइन पाई क्या हो गया, जीरो हो गया। इसको आप यहाँ पे मैच करा दीजिए, हम इसको ऐसे मैच करवा देते हैं। साइन पाई हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर आते हैं थ्री पाई बाई टू पे, आप यहाँ पर रफली देख सकते हो sine three pi over two, इसका मतलब sine pi plus pi by two, second quadrant positive, sine pi by two मतलब sorry third quadrant, pi plus third quadrant मतलब नेगेटिव, तो माइनस वन आ जाएगा, मतलब sine three pi by two की वैल्यू माइनस वन, तो आप इसे ऐसे नीचे ले आइए, ठीक है। अब इसके बाद sine two pi, two pi मतलब pi plus pi, sine pi plus pi minus sine pi, sine pi का तो जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ ऐसे चला जाएगा। सिमिलरली हम क्या करेंगे, फाइव पाई बाई टू के पास जाएंगे, फाइव पाई बाई टू का आप क्या लिख सकते हो, two pi plus pi by two, first quadrant positive, तो यहाँ पे क्या जाएगा वन, तो आप इसको ऐसे, फिर साइन थ्री पाई ये क्या हो जाएगा zero, three pi zero. Similarly four seven pi by two का पर क्या लिख सकते हो, three pi plus pi by two, three pi plus pi by two third quadrant मतलब नेगेटिव, तो यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे इसे ऐसे जा सकते हो, ये हमारा चला गया। एक बात ध्यान रखिए, सिमिलर ग्राफ हमारा ये होगा, sine minus pi by two, sine minus को बाहर निकाल देता है तो माइनस वन आ जाएगा, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे क्या जाएगी माइनस वन, और sine pi minus pi zero हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, जैसे मैं इसको ड्रॉ करूं ये बन जाएगा। इसके बाद minus three pi by two, minus three pi by two मतलब minus of sine three pi by two, sine three pi by two कितना होता है माइनस वन, तो ये क्या आएगा पॉजिटिव वन, मतलब इसकी वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, तो ये आप ऐसे, ये sine minus two pi zero हो जाएगा ये। इसी तरह इसका ग्राफ चलता रहेगा। अगर आप, अगर आप जीरो से देखिए, हम इसका यहाँ पे पीरियोडिक फंक्शन भी देख रहे हैं। पीरियोडिक फंक्शन क्या होता है, वो फंक्शन कोई ना कोई इंटरवल के बाद जिसकी वैल्यू रिपीट होने लग जाए। आप जीरो से चेक करिए, ग्राफ को यहाँ स्टार्ट होता है, पहले ऊपर को जा रहा है, फिर नीचे को जा रहा है, इसके बाद फिर ऊपर स्टार्ट हो गया, मतलब यहां से लेके यहां तक ग्राफ तो डिफरेंट है, इसके बाद ये पूरा पोर्शन इसके साथ ही मैच हो रहा है, मतलब जीरो से टू पाई तक इसकी लेंथ क्या होगी, two pi minus zero two pi. तो पीरियड ऑफ Sine x is equals to length of interval two pi comma zero, कितने आ जाएगा? टू पाई। एक बार मैं रिपीट कर देती हूँ, आप ध्यान से देखिए। जीरो से पाई, फिर पाई से टू पाई, ये दोनों पार्ट डिफरेंट है, बट टू पाई से आप जब फिर टू पाई से आप थ्री पाई तक देखिए, टू पाई से थ्री पाई तक का इसका बिहेवियर बिल्कुल जीरो से पाई वाला ही है, ये देखिए, ठीक है ना, जीरो से पाई वाला इसका बिहेवियर है। It means इसकी जो लेंथ है जीरो से टू पाई तक वही इसका पीरियड है, मतलब टू पाई के बाद इसका जो फंक्शन की वैल्यू रिपीट होने लग जाएगी। आप कोई भी इंटरवल उठा लीजिए, सपोज टू पाई के बाद आप फाइव पाई बाई टू उठाते हो तो उसको आप कैसे लिखोगे, two pi plus pi by two, मतलब टू पाई में कुछ ऐड और टू पाई में कुछ सब्ट्रैक्ट होके उसकी वैल्यूज रिपीट होनी स्टार्ट हो जाती है। तो sin x का जो पीरियड है मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, period of sin x is equals to 2 pi, length of interval of 0 to 2 pi. Similarly जो लेंथ होती है वो पॉजिटिव होती है, तो इस, इसके लिए हमने पॉजिटिव इंटरवल उठाया है यहाँ पे। जैसा इसका ग्राफ इस साइड बन रहा है सेम टू सेम, बस बिकॉज यहाँ पे नेगेटिव है तो उल्ट हो जाएगा, मतलब जैसे जीरो से पाई ये ऊपर है तो जीरो से माइनस पाई ये नीचे आएगा, फिर पाई से टू पाई ये नीचे है तो माइनस पाई से माइनस टू पाई इसका ग्राफ ऊपर होगा। ये था हमारा y is equals to sin x का ग्राफ, जिसकी domain set of real number, range minus one to one close interval, period of sin x क्या होता है, टू पाई होता है। अब हम Cos x का डिस्कस करते हैं। हमारा नेक्स्ट फंक्शन क्या है, Cos x। Cos x की डोमेन सिंपल, इसमें कुछ भी रियल नंबर पुट कर सकते हैं, किसी पे भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कुछ भी पुट कीजिए कोई ना कोई कोस की वैल्यू आएगी। रेंज इसकी maximum minimum value same as it is sin x, between minus one to one close interval, मतलब close interval to minus one to one. Sine and sine and cos x की डोमेन रेंज बिल्कुल सेम है, set of real numbers domain range close interval minus one to one है हमारी। अब हम इसका ग्राफ स्टार्ट करते हैं। आपको पता है कोस जीरो क्या होता है, वन, तो कोस जीरो पे क्या वैल्यू आएगी हमारी, वन, मतलब ये पॉइंट जीरो कॉमा वन, ठीक है ना। अब उसके बाद आपको ये भी पता है कोस पाई बाई टू क्या होता है, जीरो होता है। Cos minus pi by two भी क्या होता है, जीरो। कोस माइनस को तो खा ही जाता है, ठीक है ना, तो इसका कोई फर्क नहीं है। कोस पाई, कोस पाई मतलब कोस वन एट्टी, जिसको आप कैसे लिख सकते हो, cos pi by two plus pi by two, मतलब minus cos pi by sorry sine, because pi by two change तो माइनस वन, तो कोस पाई बाई टू मतलब कोस पाई की value minus one, cos pi ये रहा, इसकी यहाँ पे वैल्यू आएगी कोस पाई जीरो। आपको पता है कोस पाई बाई फोर क्या होता है, one by root two, root two की वैल्यू वन पॉइंट सेवन मतलब जीरो पॉइंट समथिंग वैल्यू आएगी, यहीं कहीं होगी। तो मतलब इसका ग्राफ कुछ ऐसा होगा, फिर इसके साथ ये मैच करा दीजिए। फिर कोस पाई क्या है हमारा? Minus one. Cos three pi by two ये भी जीरो जाएगा, जिसको आप कैसे लिख सकते हो? Cos pi plus pi by two. ये थर्ड क्वाड्रेंट में नेगेटिव, तो कोस पाई बाय टू ये तो जीरो हो गया, तो ये जीरो। कोस टू पाई हमारा क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा। अब आप इसकी इन डॉटेड को मैच कर दीजिए। Cos five pi by two आपके पास क्या आ जाएगा? वो भी हमारे पास क्या आएगा? Two pi plus pi by two, first quadrant मतलब one. Cos five by two क्या हो गया? जीरो। ये कर्व बन गई। Similarly cos three pi, two pi plus pi, first quadrant मतलब कोस पाई, कोस पाई की वैल्यू माइनस वन है तो ये यहाँ पे आ जाएगा। सो इसका ग्राफ आगे चलता रहेगा। सिमिलरली कोस माइनस पाई क्या हो जाएगा? कोस माइनस पाई हमारे पास आ जाएगा minus one. Cos minus three pi by two हमारे पास क्या आ जाएगा? जीरो। आप इसकी वैल्यू वैसे निकाल सकते हो जैसे हमने सीखी है, जैसे pi plus pi by two, cos minus pi को क्या लिख सकते हो आप? कोस माइनस पाई मतलब माइनस को वैसे रख देंगे नाइन्टी प्लस नाइन्टी करके,
तो जी ग्राफ,
ये ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। ठीक है। सिमिलरली ये ग्राफ माइनस टू पाई पे क्या हो जाएगा? माइनस टू पाई पे ये कोस माइनस टू पाई मतलब कितना हो जाएगा? कोस माइनस टू पाई, तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास? वन। तो इसके साथ है cos minus five pi by two मतलब हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा जीरो।
इसकी कर्व कुछ ऐसी होगी।
इसको अब ध्यान से ड्रॉ करना। अब हम इसका देखते हैं कि ये ग्राफ कहाँ से रिपीट होना स्टार्ट होता है। ठीक है, पॉजिटिव में देखना है, मतलब इसको इग्नोर करेंगे। यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा ग्राफ। पहले हमारी ये कर्व नीचे जा रही है, नीचे जाके यहाँ पे स्टॉप, फिर ऊपर, मतलब ये अगर हम देखें इसको मैच करा दीजिए, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे भी वन, ठीक है ना, यहाँ पे ये माइनस वन, मतलब ये वन यहाँ पे जाके रिपीट होना शुरू हो जाता है। जैसे यहाँ पे वन था, फिर यहाँ पे जीरो, फिर यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे जीरो, इसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा पॉइंट क्या जाता है, जीरो कोमा वन, मतलब टू पाई। जैसे आप देखिए ये सेम फिगर यहाँ से, जैसे मैं यहाँ पे हाथ रखूं तो जैसे यहाँ इसकी स्टार्टिंग हो रही है वैसे यहीं इसकी स्टार्टिंग हो रही है, मतलब टू पाई के बाद इसकी वैल्यू क्या है, रिपीट होनी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे आप देखिए पहले ये कर्व यहाँ थी, फिर नीचे गई, फिर ऊपर गई। देखो ये वाला कर्व यहाँ पे कोई रिपीट नहीं हो रहा, ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। ये लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट हम इंक्लूड नहीं करते because length positive लेनी होती है। मतलब इस, इस पॉइंट के बाद जो ग्राफ है रिपीट होना स्टार्ट होगा, मतलब टू पाई इसका क्या हो जाएगा, पीरियड हो जाएगा। So period of cos x is equals to two pi. तो कभी भी आपको Cos(x) का पीरियड पूछ ले वो टू पाई होता है, मतलब टू पाई आप प्लस कुछ करो जब माइनस कुछ करो तो वो एंगल क्या रिपीट करने स्टार्ट कर देता है। तो हमारा sin x और Cos(x) दोनों की डोमेन रेंज पीरियड क्या होता है, सेम होता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं y is equals to tan x का ग्राफ। देखिए अब y is equals to sin x का ग्राफ, सब सॉरी tan x का, y is equals to tan x, इसको आप कैसे लिख सकते हो, sin x over cos x। आपको पता है कोई भी अगर फंक्शन, ठीक है, रैशनल फंक्शन मतलब डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर फॉर्म में हो तो वो जो डिनोमिनेटर होता है वो क्या होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए Cos(x) जीरो कहाँ पे होता है। अभी हमने ग्राफ किया था Cos(x) का, तो ये pi by two, three pi by two कहने का मतलब ओड मल्टीपल, देखो पहले पाई बाई टू, फिर थ्री पाई बाई टू, फिर five pi by two, so on seven pi by two, यानी वन थ्री फाइव, यानी ये odd multiple of pi by two पर जीरो होता है। मतलब Cos(x) कहाँ जीरो होता है, odd multiple of pi by two. मतलब अगर मैं पूरी रियल में से ओड मतलब two n plus one pi by two ये माइनस कर दूं, because जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट होता है उसको हमने हटाना होता है, मतलब पूरे सेट में से हमने क्या कर दिया, set of all real number except odd multiple, two n plus one मतलब ओड, पाई बाई टू क्या हो गया, मल्टीपल हो गया, तो ये इसकी डोमेन होगी। रेंज इसकी क्या होती है, ऑल रियल नंबर्स, मतलब open interval minus infinity infinity, और आप set of all real number लिख सकते हैं। पीरियड हम इसके ग्राफ से देखेंगे। सबसे पहले आपको पता है टेन जीरो क्या होता है, जीरो होता है, तो मेरा टेन जीरो क्या हो गया, जीरो, यहाँ पे zero comma zero. Tan pi by four, यहाँ पे कहीं पाई बाई फोर होगा, ठीक है ना। सपोज को मैंने यहाँ पे वन ले लिया तो ये यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे माइनस पाई बाई फोर होगा तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे ये ले लिया pi by two. Tan pi by two क्या होता है, नॉट डिफाइंड, मतलब इनफाइनाइट। याद रखना टेन पाई बाई टू क्या होता है, इनफाइनाइट, मतलब नॉट डिफाइंड। इनफाइनाइट मतलब सो जाता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। तो इसका ग्राफ कुछ कैसा होगा, पहले पॉजिटिव हम ले रहे हैं, ये ऐसे वन में से पास होता हुआ बिकॉज इसके बाद इनफाइनाइट कभी खत्म नहीं होगा, ये चलता जाएगा चलता जाएगा, ठीक है ना। Similarly tan minus pi five four क्या है, माइनस वन, ये रहा। अब इसको हम नीचे की तरफ कर्व बना लेते हैं। Tan minus pi by two भी क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटी। दैट्स वाई ये कर्व नीचे को जा रही है, बिकॉज यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी होती है, यहाँ पे पॉजिटिव इन्फिनिटी होता है। मतलब y क्या होता है, output y is equals to tan x है, तो y is equals to tan minus pi by two मतलब माइनस इनफाइनाइट आएगा, तो ये माइनस पाई बाई टू को नीचे की ओर जाएगा। सिमिलरली आगे देखिए, जैसे टेन पाई बाई टू क्या होता है, जीरो, तो ये कब यहाँ होगा। हमें पता है कि जो हमारा कर्व है टेन पाई से ये होता है, उसके बाद यहाँ पे हमारे पास क्या नंबर होगा, अब इसकी, इसके आगे जो भी वैल्यू आएगी पाई बाई टू प्लस आएगी, मतलब सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में टेन क्या होता है, नेगेटिव होता है, मतलब इसकी कर्व अब नीचे को बनेगी। तो आप इसकी कर्व को कुछ ऐसे ड्रॉ कर दीजिए। थ्री पाई बाई टू मतलब pi plus pi by two, मतलब ये थर्ड क्वाड्रेंट पॉजिटिव हो जाएगा बट इनफाइनाइट बन जाएगा, तो ये कुछ इस तरह बन जाएगा, तो इसकी कर्व ऐसे बन जाएगी। सिमिलरली इधर बन जाएगी, वो भी हम ड्रॉ कर देते हैं। इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, बस आपने क्या करना है, माइनस पाई, पाई के मल्टीपल पर ये जीरो बन जाएगा, बिकॉज ऊपर साइन होगा और साइन पाई के मल्टीपल्स को जीरो बनाता है। ये आप देख लीजिए, जैसे sine pi zero, sine two pi, sine three pi. तो याद रखना जो साइन है वो पाई के मल्टीपल मतलब pi, two pi, minus two pi, minus three pi, like sine n pi मतलब एन बिलोंग्स टू इंटीजर्स, वो क्या होता है, जीरो बना देता है। तो यहाँ पे हमने सिर्फ इसको पाई मतलब जीरो से यहाँ पास कराना है और यहाँ पे आपने देखना है कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा। जैसे ये three pi by two, pi plus pi by two, तो मैंने इसकी कर्व नीचे बना दी, मतलब ये नीचे की ओर जाएगा। और pi plus pi by two मतलब कहीं ना कहीं इनफाइनाइट माइनस पर टच करेगा। ऊपर मतलब जा रहा है, क्यों, क्योंकि two pi plus first quadrant आ जाएगा तो ये पॉजिटिव होगा। सिमिलरली यहाँ अब आप इसका ग्राफ देखिए कहाँ से रिपीट होना स्टार्ट हो रहा है, पॉजिटिव में चेक करना है। पहले जीरो से पाई बाई टू ये ऊपर जा रहा है, ठीक है, फिर पाई बाई टू तो पाई, ये ग्राफ नीचे को आ रहा है। फिर पाई से ये देखो, पाई से थ्री पाई बाई टू ये रिपीट नहीं हो रहा बिल्कुल इसके जैसा, जितना ये ऐसे ग्राफ बना है ऐसे पाई से थ्री पाई बाई टू में बना है, मतलब जो टेन की वैल्यू है जीरो से पाई के बाद रिपीट होनी स्टार्ट हो जाती है, तो इसकी लेंथ क्या है, पाई होगी। तो पीरियड ऑफ tan x हमारा क्या आ गया, पाई आ गया। मतलब आपने जस्ट क्या करना है, पॉजिटिव वाला ग्राफ देखिए, फिर देखिए कहाँ से ग्राफ आपका रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे पहले मैंने जीरो से देखा, जीरो से पाई बाई टू ये ऊपर को जा रहा है, फिर पाई बाई टू से पाई ये नीचे को आ रहा है, बट पाई से थ्री पाई बाई टू बिल्कुल पाई से जीरो से pi by two same graph बन रहा है, दैट्स वाई इसका लेंथ जीरो से पाई हमारा पाई आ गया, तो पीरियड ऑफ tan x हमारा क्या आ गया, पाई आ गया।
आपने कभी ग्राफ की वैल्यू ड्रॉ करनी हो, ग्राफ पे प्लॉट करना हो, जस्ट आप क्या करें, जो भी आपकी वैल्यू पता है, जैसे pi, pi by two, pi by four, pi by six, pi by three, उसको आप लिख दीजिए। बाकी को आप pi plus two pi plus angle करके उन वैल्यू को प्लॉट कर दीजिए। तो ये हमने इस वीडियो में हमने sine x, cos x, tan x का ग्राफ, उनकी डोमेन, रेंज, पीरियड। डोमेन क्या होती है याद रखना, डोमेन होता है जो, जो यहाँ पे एक्स एक्सिस की वैल्यूज होती है। देखो हमने एक्स एक्सिस की हर वैल्यू पर वैल्यू डिफाइन की है। आउटपुट क्या होता है, जो हमारी ये वाई एक्सिस की, देखो वाई एक्सिस का सिर्फ हमने इतना पार्ट लिया है, इतने पार्ट को हम रेंज बोलेंगे, ये पूरे पार्ट को हम डोमेन बोलेंगे। सिमिलरली यहाँ पे हमने क्या किया है, ये वाला पार्ट वाई का हम यूज कर रहे हैं तो ये रेंज होगी, पूरा पार्ट हमने एक्स का यूज किया तो ये डोमेन होगी। यहाँ पे आप देखिए tan x हमने क्या किया है, ये मैंने यहाँ पे डॉटेड क्यों लगाया है, because हमने ये पॉइंट नहीं लेने, तभी हमने इनको डॉटेड ड्रॉ किया। जो पॉइंट हमने नहीं लेना होता उनको हम डॉटेड कर देते हैं, मतलब ये इंक्लूड नहीं है, इन पे ये इनफाइनाइट नॉट डिफाइंड होता है। बाकी सबने हमने डार्क किए हैं, तो इसलिए हमने डोमेन क्या लिया है, और real numbers except odd multiple of pi by two. Range देखो आपकी, रेंज देखो, ये वाई का पूरा ग्राफ इस पे प्लॉट कर रहा है, जैसे ये ऊपर का जा रहा है, ये वाई की नीचे वैल्यू ले रहा है, मतलब ये पूरी वाई एक्सिस ले रहा है, तो रेंज आपकी क्या हो गई, पूरी रियल नंबर्स होगी। पीरियड tan x का पाई होता है। अब ये हमारे तीन फंक्शन रह गए हैं, कोटेंजेंट, कोसिकेंट, सीकेंट, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक यही कंप्लीट होता है। Thank you friends.